नमस्कार दोसों, आप शुभी का बहुत बहुत श्वगते, दोसों मुझे पता है कि आप कड़ुपती बनने वाले हो, बश एक मंत्र को अपने मन में पढ़ लेना, दिन में किशी भी शमय इस मंत्र को अपने मन में पढ़ लेना, दोसों कोई बिशान, कोई बिदुनिया की ताकत आपको कड़ुपती बनने शे रोक नहीं शकता, जे दोसों, आप शबी को बता दें कि आपके राशी के जितने भी जातक होते ही, दोस्तों भाग रिशे बहुत उज्वल होते हैं आपका भाग आपका बहुत यदा शात देता है लेकिन दोस्तों कभी कबार इशा होता है जब अपने रास्ते से आप भटक जाते हैं कुछ गलत संगत कुछ गलत आदत की वज़शी आप उने जूनकाल में अपने तरक्की को रोग देते हैं जया दोस्तों और इसी कारण कभी कवार आपको दुखों का भी शामना करना होता है प्रिशानियों शेभी आपको उलजना पड़ता है लेकिन दोस्तों आपका जन्म सिद्ध अधिकार यही है कि आप कड़ुपती बन कर ही रहते हैं जया दोस्तों तो दोस् बता दें कि जोती शास के नुशार जब भी किशी जाता के भागे चमकता है तो दोसों उनकी जुनकाल में वहन परकार के प्रश्ण खड़े हो जाते हैं जया दोसों और जो वेक्शित समयदारी तरिकेशे शही प्रश्ण का चुनाव करता है उनके जुनकाल में कड़ुपती बननेश उन्हें कोई भी इंशान रोक नहीं शकता। जिहां दोसों इसलिए दोस्तव आज की वड़ियो में हम आपको आपकी जुनकाल के लिए शब्से बड़ा घ्यान होगा। जिने अगर आप श्टूनर लेंगे तो दोस्तों आपकी जुनकाल में कड़ोरों के मालिक बनेशी आपको कोई भी रोक नहीं शकता। दोस्तों हमारा कहने कातात पर यही है कि जो भी जातक आज की वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक देख लेगा। उन्हें कड़ोरोपती बनेशी दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं शकता। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में कुछ जानकारी ही एशी है। कुछ ग्यान ही एशी है। कुछ उपाही एशे हैं। कुछ मंत्री एशे हैं। जो कि दोस्तों आपके जातकों के लिए ही बनाया गया है। खाशकर जे दोस्तों अगर आप इनहें कर लेंगे। तो दोस्तों आपके ऊपर या पिल्कुली सटिक बैठेगी। और आपको अपने जुनकाल में शब से उंचायों तक लिए कर जाएगी। तो दोस्तों ये इस वीडियो में देने वाले हैं और जुनकाल में आपको कौन से बातों का अब ध्यान रखना है कौन से गलती नहीं करनी है और कौन कौन से कार्याब आपको करना है दोस्तों सभी बाते आज के वीडियो में बताने वाले हैं और कौन से मंत्र भी आपको अपने जुनकाल में जिसे दोसों आपके जुनकाल में कड़पती बनना आपको निस्सित कर देगा जिया दोसों पहले दोसों जोबी माताल लक्षमी के शच्चे भगत इस वीडियो को देख रहे हैं दोसों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन से जय आप देखी रहोंगे कि इस प्रकार लोग पेशे के लिए यहाँ शे वहां वहां शेयां का दोड़ भाग करते रहते हैं दोसों हरेवक्ति का अलग-अलग पेशे कमाने का यश में जरिया बन चुका है क्यों दोसों पेशा शबी के लिए बहुती बढ़ा यश में कीरतेमा चल जाए जिन से हम अपने जुन आझाल पो अच्छी तरीक शेमाल सके प्रयाप्त तहन पर उसकता अवर्शी होना चाहिए जैसंआ लेकिंगक कुछ लोग गलत रास्ता जो अपनाते हैं और और कुछ लोग श्रही हर्ष है लोग सही रास्ता अपनाते हैं दोस्तों भध़े ह आप शिविक को बता दें कि आज कई है वीडियो आप शिविक की जुनकाल के लिए बहुती बड़ा मुल्मंत्र बहुती बड़ा रामबान शावित होने वाली है दोस्तों आप इन्हें अंतर देखिएगा आपको जीवन के जीने का एक नया शुरूत मिलेगा जो जानकारे आ बहुती महत्पून ग्यांशे बहुती महत्पून विचार से जो कि दोस्तों आप शिविक की जुनकाल में आपको याद रखने चाहिए कि दोस्तों हमारे जुनकाल में बहुत सी परकार की गटनाई होती है कभी कबार हमारे जुनकाल में जो गटनाई होती है हमें पता भी ही चलता है कि इस समय का क्या शमाधान है लेकिन दोस्तों हम आप शीक को बिता दें कि बहुत शारी शमयशाओं का एक ही शमाधान होता है जो कि हम शमय नहीं बात हैं तो दोस्तों यहीं बाते हैं जो कि आपके जुनकाग में बहुत शारी शमयशाओं का शमाधान आपको प्रति दिन भगवान के मंदिर में एक ही घी का दिपक जलाय करता था मिर्थियू होने पर जब दोनों यम लोग पहुंसे तो दोसों धनपती को निम्न श्रेनी और निर्धन को उच्छ शेरणी की शुर्धा प्रदान की गई जिन दोसों धनपती को यमराज का यह न्याय ठीक नहीं लगा और उन्होंने यमराज शे इस संधर्व में प्रश्ण किया तो यमराज बोले पुन्य की महता धनशे नहीं कारी की उप्योगिता शन्हित भावना के अधार पर होती है मंदिर तो पहले शही परकास जिता उश व्यक्ति ने एशे अस्थान पर परकास पहलाया जिसे हजारों जरुत मंदों तक परकास पहुँचा और शी वज़ाशी वह ज्यादा पुन्य का अधिकारी बना जिया दोसों तो दोसों आप भी अपने जुनकाल में इन बातों को अध्यान रखें कि दोसों बहुत शारी शमश्याओं कर शमधन आपको इस बातों से मिलती है जिया दोसों तो दोसों आपको यह बात ने अच्छी लगी हो यह बातों को आप समझ पाए हैं तो दोसों एक लाइस जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैश्री किष्णा राधी राधी तो आपको करणोड़ पती बनने के लिए या फिर अपने जिवनकाल में प्रयाप धन अर्जित करने के लिए कौन-कौन शेकारी करने चाहिए जिवनकाल की कुछ महत्पुन पहलू की बात करें तो दोस्तों आप शिवनकाल अभी फिलाग कुछ शालों से बहुत ही शंकट भरा चल रहा है जितना अपने धन कमाये थे दोस्तों वह भी यश्में खर्च होता जा रहा है और धनाना की शंभावना आप शिवनकाल में बहु अब शिवनकाल में धन चेज़वी परकार की शमश्याओं का शमधान मिल जाएगा जैदोस्तों लेकिन दोस्तों उनके लिए आपको कुछ बातों का द्यान रखना है और जो वीडियो में हम बताने वाले ही उन कारियों करना है तो दोस्तों पूरी वीडियो अंत तक देख पिछले कुछ शमश्याओं का आपको शमना तो करना पड़ा लेकिन दोस्तों उन में से कुछ ऐसे भी घटना है आप शिवकी जुनकाल में हुई है जो कि आपको वह पूरी तरह जग जोर के रख दिया है जैंदोस्तों हम आप शिवकु बता दी कि पिछले कई वरसों से आ अब यह तक आपको अच्छी तरह से नहीं मिल पाया है लेकिन स agree श्याद आपकी भी गफ्स गलते हम होती है जो कि आपको अपने कार भार को ची तरी की शिया करने नहीं देती आपको जूनकाल में आगे बढ़ने नहीं देती हैं आपको भी जूनकाल प्रे गलतियों को शु कारी करते हैं अगर आपको उनमें शपलता की प्राप्ती नहीं हो रही है तो दोस्तों सबसे पहले आपको हाड़ वर्क की शाथ कारियों के तहर तक जाना चाहिए कि दोस्तों आखिर आपका कारी हो क्यों नहीं रहा है आखिर इसके पीछे कौन सी कारण है जिसकी वज़ाशी आपका कारी बंते-बंते बिगड़ रहा है आखिर होई व्यक्ति तो आपके कार के पीछे नहीं है जो कि आपके कार होने नहीं दे रहा है इस प्रकार की दोस्तों आपको अपने मन में शवाल उत्पन करना है जे दोस्तों और आप देखेंगे कि आपके अंदर आपके शाम आपके मन में एक अच्छा शब उत्तर आपको प्राप्त होगा जैसे दोस्तों आप इस प्रकार की प्रश्न अपने कारियों में करेंगे तो दोस्तों आपको जरूरी शमाधान प्राप्त होगा और दोस्तों यकीन मानिए इन बातों को अपने जुनकाल में याद रखेंगे है दोस्क उनके नखिंचार में कभी भी गरीबी आता ही नहीं दोस्कों हमेशा उनके शात ठहते हैं इशोर उनकी मनों को मनौमने को पूरी करने के लिए उनके एंटों में हात रखते हैं पाइक आपने जनकार में करना है कि दोस्वों बहुत शारी लोग एशा कारी करते हैं और उन्हें अच्छा परिणा भी मिला है तो दोस्वों आप भी अपने जुनकाल में आश ही इनकारी को गरें अगर आपके घर में तुलशी का पोधा हो तो दोसों परती दिन शुभा शाम घी का दीपक आप उस पर ज़रूर जलाएं जयने दोसों इस बात का ध्यान लगएं अगर नहीं भी हो तो दोसों इन्हें घर में लगाएं और घीपक जलाएं और दोस्तों साथ ही शुकरवार और सुनिवार के दिन लक्षवी नरायन मंद्री में जाके शफेद रिंगे आपको भी पिठाई चड़ा सकते हैं इसको परांद दोस्तों तिसरा चीज है पीली कोड़ी को देवी माता का पर्तिक माना जाता है कुछ सफेद कोड़ियों को केशर या पिर हल्दी के घोल में भीगो कर उसे लाल कपड़े में बांध कर घर में इसी तिजोरी है या पिर घर में वह जगा जहां पर आप केशे कभी कभी रखते थे या पिर रखते हैं वहाँ पर रख दें नारियल वीदी विधान से पुजा कर उसे चम के लिए लाल कपड़ी में लपिट कर वहाँ पर रख दें जे दोस्तों चौता चीज है शंक शमुद्र मन्थन के शमय प्राप्त हुआ अनमोल रत्नों में शे एक है जे दोस्तों लक्षमी के शात उत्पन होने के कारण शे ल दोस्तों घर में आप एक ना एक शंक अवशी रखें इसको पराण दोस्तों आपको प्रति शनिवार को पीपल को भी जल चढ़ाना चाहिए और उसकी फूजा भिकरने चाहिए इसी भी दोस्तों धन्शमर्दी में बड़ोत्य होती है और घर की जो आर्थिक तंग्या होती यहाऊ इनसे खत्म होती हैं तो दोस्तों आपको अपनी जोनिकाल में इन बातों के दिया लखे ना के उप्रांदी दोस्तों घर में हिशान कौन में हमेशा खाली रखें खोश रखने तो वहाँ पर दोसूजल बहा एक पातर रती जास जाएं, चाहें वहां जल कलश भ शुक्षमिर्दी भी बनी रहती है तो ऐसे दोसों आपको बताते हैं कि कौन से मंत्र का आपको जाब करना चाहिए ताकि दोसों जो भी आपके जुनकाल में परेशानियां पिछले कई वर्षों से घर बना कर बेठा है दोसों यह परेशानियां धीरे धीरे खत्म हो जाए जे दोसों तो दोसों इनके लिए आपको इस मंत्र का जाब करना है जे दोसों यह मंत्र शिद शाबर मंत्र है जो की हनुमान जी दोरा शिद है दोसों यह मंत्र आपके जुनकाल की शारी परेशानियां शारी दुख को जड़शे ही खत्म कर देंगे तो दोसों इस मंत्र को आप ध्यान से जर्व शुनेगा जड़शों मंत्र है ओम हनुमान पहलवान वर्ष बारहा का जवान हाथ में लड़ू मुख में पान आओ आओ बाबा हनुमान नो आओ तो दुहाई महादेव गौरा पार मंत्र को आप ध्यान से जर्व शुनेगा मंत्र है ओम हनुमान पहलवान वर्ष बारहा का जवान हाथ में लड़ू मुख में पान आओ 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 बाबा हनुमान नो आओ तो दुहाई महादेव गौरा पर्वति की शब्द शाचा पिंड कांचा फूरों मंत्र इस्वरों व मंगलवार या पिर शनिवार शे आरम करें हनुमान जी को शिंदूर का चोला जनेव, हडाव, लंगोट, दो लड़ू और दोवाजा चड़ावें इसके बाद परतिक मंगलवार को व्यत रखें लाल वस्तर धारन करें तथा लाल चन्नन की माला शे जपादी कर्म करें शनि तीन महिनें तक करें शदा पवित्र रहें हनुमान जी दर्शन देंगे उश्मेट जो चाहे वे शबी मांग लेना जिवनकाल की शारी दुख कर देंगे शंकट शमर्शाओं से शंकट मोचन आपको दूर रखेंगे जी अदोसों और कमेंट बॉक्स में शच्ची मन से जय ह हनुमान जरूर लिखेगा और शादोसों और इश्यदी जानकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद